बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तमाम व्यूवर्स को मेरा ढेर सारा सलाम। जी तो व्यूवर्स, हमने अपने पिछले लेक्चर के अंदर हमने प्रेपोजिशन Of Place को डिस्कस किया था इन डिटेल, और प्रेपोजिशन Of Place के हवाले से हमने दो प्रेपोजिशन Of Place को हमने इन डिटेल डिस्कस किया था, और वो थी इन और एट। हमने देखा था प्रेपोजिशन Of Place में इन किन प्लेसेस से पहले इस्तेमाल होगी और इसी तरह से एट प्रेपोजिशन का इस्तेमाल किन प्लेसेस से पहले होगा, तो हमने ये अपने पिछले लेक्चर के अंदर सीखा था। व्यूवर्स, आज का जो लेक्चर है वो भी हमारा प्रेपोजिशन Of Place के हवाले से है, और प्रेपोजिशन Of Place के हवाले से फर्दर दो हमने प्रेपोजिशंस को आज डिस्कस करना है, और वो कौन सी प्रेपोजिशंस हैं। एक प्रेपोजिशन है ऑन। हम आज देखेंगे कि प्रेपोजिशन ऑन किन प्लेसेस से पहले इस्तेमाल होगा और इसी तरह से कब हम प्रेपोजिशन Of Place में ONTO का इस्तेमाल करेंगे। तो प्रेपोजिशन Of Place के अंदर ऑन और ONTO का इस्तेमाल आज हम सीखेंगे। इससे पहले कि व्यूवर्स हम अपने आज के इस लेक्चर का आगाज़ करें, मैं व्यूवर्स आप सब लोगों से एक, एक रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर अभी तक आप लोगों ने मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरी आइंदा आने वाली तमाम तर इंटरेस्टिंग वीडियोस तक आपकी रसाई मुमकिन हो सके। और साथ ही साथ मैं आप लोगों से ये भी रिक्वेस्ट करूंगा कि इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करें ताकि इल्म ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक फैल सके। तो व्यूवर्स, आइए हम अपने आज के इस लेक्चर का आगाज़ करते हैं और टॉपिक है हमारा प्रेपोजिशन Of Place, जो कि हमने अपने प्रीवियस लेक्चर के अंदर स्टार्ट कर लिया था और दो प्रेपोजिशंस को हमने इन डिटेल डिस्कस किया था उसमें कि हम प्रेपोजिशन Of Place में इन का इस्तेमाल कब करते हैं और एट का इस्तेमाल कब करते हैं, ये हमने अपने पिछले लेक्चर के अंदर सीखा था। आज हम प्रेपोजिशन Of Place के अंदर दो प्रेपोजिशंस को डिस्कस करने चाह रहे हैं। एक है प्रेपोजिशन Of Place में ऑन का इस्तेमाल और एक ONTO का इस्तेमाल। हम देखेंगे ऑन का इस्तेमाल प्लेसेस के अंदर किस तरीके से होता है, आज हम इसको डिस्कस करेंगे। तो स्टडी करते हैं, on is used when an object is placed on a surface. कहा गया है कि ऑन का इस्तेमाल उस वक्त किया जाता है कि जब कोई ऑब्जेक्ट, जब कोई पर्सन या कोई चीज़ जो है किसी सरफेस के ऊपर पड़ी हुई हो। जब भी कोई ऑब्जेक्ट किसी सरफेस के ऊपर पड़ा हुआ होगा तो हम कौन सी प्रेपोजिशन उसके लिए इस्तेमाल करेंगे, उसके लिए ऑन प्रेपोजिशन का इस्तेमाल करेंगे। अब इसकी एग्जाम्पल क्या है, the book is on the table. अब एक एग्जाम्पल है कि किताब टेबल पर पड़ी हुई है, ठीक है, मेज के ऊपर पड़ी हुई है। अब इस एग्जाम्पल के अंदर ऑन एक प्रेपोजिशन है ऑन प्रेपोजिशन का इस्तेमाल किया गया है। क्यों? क्योंकि ये बुक जो है एक ऑब्जेक्ट है जो किस पर पड़ा हुआ है? टेबल पर पड़ा हुआ है, जो कि एक सरफेस है। तो बुक चूंकि एक सरफेस के ऊपर पड़ी हुई है, लिहाजा हम कह सकते हैं the book is on the table. जब भी कोई चीज़ किसी सरफेस के ऊपर पड़ी हुई होगी तो उस सरफेस के ऊपर पड़ी हुई चीज़ के लिए जो प्रेपोजिशन इस्तेमाल होगी वो ऑन प्रेपोजिशन इस्तेमाल होगी। क्योंकि अभी थोड़ी देर पहले हमने डेफिनेशन में यही पढ़ा कि जब भी कोई ऑब्जेक्ट किसी सरफेस के ऊपर पड़ा हुआ होगा तो उसके लिए कौन सी प्रेपोजिशन यूज़ होगी? ऑन प्रेपोजिशन का इस्तेमाल होगा। इसीलिए चूंकि बुक यहाँ पे टेबल के ऊपर पड़ी हुई थी और टेबल एक सरफेस है, तो इसीलिए हमने क्या किया कि प्रेपोजिशन ऑन लगाई इसके साथ कि the book is on the table. तो ये इस तरीके से करके हमने ऑन का इस्तेमाल किया व्यूअर्स। अब हम आगे चलते हैं, एक्सरसाइज एक दी गई है, हम इस एक्सरसाइज को हल करते हैं, मज़ीद इस ऑन के इस्तेमाल का हमें और आइडिया होगा। तो एक एग्जाम्पल है, the pen is placed dash the chair. अब पेन is placed, pen रखा हुआ है डैश the chair, chair पर रखा हुआ है पेन, तो इसके लिए कौन सी प्रेपोजिशन यूज होगी? अब प्रेपोजिशन ऑन का इस्तेमाल किया जाएगा। यहाँ प्रेपोजिशन ओ एन ऑन का इस्तेमाल होगा। क्यों ऑन का इस्तेमाल होगा? क्योंकि देखें पेन एक जो है ऑब्जेक्ट है जो कि प्लेस किया गया है किस पर? चेयर पर। चेयर एक सरफेस है। अब चेयर सरफेस है और जब भी आपने पेन को किसी सरफेस पे रखना है या किसी ऑब्जेक्ट को किसी सरफेस पे रखना है तो प्रेपोजिशन हम कौन सी यूज़ करेंगे? ऑन यूज़ करेंगे। इसीलिए हमने यहाँ पे प्रेपोजिशन ऑन इस्तेमाल की है, क्योंकि हम जानते हैं कि जब भी हमने किसी ऑब्जेक्ट को किसी सरफेस पे प्लेस करना है या जब भी कोई ऑब्जेक्ट किसी सरफेस पे पड़ा हुआ होगा तो हम कहेंगे कि वो ऑब्जेक्ट के लिए प्रेपोजिशन ऑन का इस्तेमाल होगा। अब हम दूसरी एग्जांपल देखते हैं, the fruits are dash the ground. अब फ्रूट्स ग्राउंड पर पड़े हुए हैं तो ग्राउंड क्या है? एक सरफेस है। अब ग्राउंड से पहले प्रपोजिशन क्या यूज होगी? ऑन यूज होगी, क्योंकि ये फ्रूट्स हम कहाँ पे रखे हुए हैं? ग्राउंड पे रखे हुए हैं। फ्रूट्स किस जगह पड़े हुए हैं? सरफेस पे पड़े हुए हैं। जब भी कोई चीज़ सरफेस के ऊपर पड़ी होगी तो हमने कहा था उसके लिए प्रपोजिशन ऑन का इस्तेमाल होगा। इसी तरह से Ali is standing dash the floor. Ali खड़ा हुआ है, ऑब्जेक्ट अली एक ऑब्जेक्ट के तौर पर आ रहा है, तो अली खड़ा हुआ है कहाँ पे? डैश the floor, floor पर खड़ा हुआ है, फर्श पे खड़ा हुआ है। फर्श एक सरफेस है, तो सरफेस के ऊपर जब कोई चीज़ पड़ी हुई हो, खड़ी हुई हो, लेटी हुई हो, तो उसके लिए कौन सी प्रपोजिशन है? ऑन प्रपोजिशन है, स्टैंडिंग ऑन the floor, यहाँ पे ऑन आ जाएगा इसीलिए। इसी तरह से व्यूअर्स हम आगे चलते हैं, the flowers are dash the bed. अब फ्लावर्स पड़े हुए हैं बेड के ऊपर, ठीक है, या फूल बेड पर है, ठीक है, इस तरीके से अब फ्लावर्स क्या हैं? ऑब्जेक्ट के तौर पर आए हैं और बेड क्या है? एक सरफेस है, तो अब फ्लावर सरफेस के ऊपर है तो इसके लिए प्रपोजिशन आपने कौन सी लगानी है? ऑन लगानी है, क्योंकि अब आपका ऑब्जेक्ट जो है सरफेस के ऊपर है। जब भी कोई ऑब्जेक्ट किसी सरफेस के ऊपर मौजूद होगा तो उसके लिए प्रपोजिशन ऑन का इस्तेमाल किया जाएगा व्यूअर्स। अब हम आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि ONTO प्रेपोजिशन का इस्तेमाल कब किया जाएगा। कैसे पता चलेगा कि इस जगह ONTO इस्तेमाल होना है या ऑन इस्तेमाल होना है। अब हम ONTO को देखते हैं, रीड करते हैं। Onto is used when an object is moved and then placed on a surface. Viewers, इस डेफिनेशन से हमें क्या पता चलता है कि ONTO का इस्तेमाल हम उस वक्त करेंगे कि जब आप एक ऑब्जेक्ट को मूव होता हुआ देखें और मूव होते हुए के मूव होने के बाद वो ऑब्जेक्ट किसी जगह पर प्लेस होता है, किसी सरफेस पे प्लेस होता है। आसान लफ्जों में दोबारा बता देता हूं, जब कोई ऑब्जेक्ट मूव होकर फिर किसी सरफेस पर प्लेस हो, यानी कि जब भी कोई ऑब्जेक्ट मूव होता है और उसके बाद किसी सरफेस पे जाके बैठता है तो फिर हम कहते हैं कि हमने ONTO प्रेपोजिशन इस्तेमाल करनी है। Whenever an object is moved and then placed on a surface, then in that particular case we will use the preposition onto. जब भी कभी कोई ऑब्जेक्ट मूव होगा, मूवमेंट करेगा और फिर उसके बाद जो है किसी जगह पर प्लेस होगा, किसी सरफेस पे प्लेस होगा, तो हमने ONTO प्रेपोजिशन इस्तेमाल करनी है। और जब कोई ऑब्जेक्ट मूव किए बगैर ऑलरेडी किसी सरफेस पर मौजूद होगा तो हमने प्रेपोजिशन ऑन इस्तेमाल करनी है। यही फर्क है ऑन और ONTO के इस्तेमाल का प्लेसेस के दौरान। प्लेस, प्रेपोजिशन Of Place में ऑन और ONTO के इस्तेमाल का फर्क क्या है कि ऑन का इस्तेमाल आप उस वक्त करेंगे प्रेपोजिशन Of Place में कि जब आपने कोई ऑब्जेक्ट को किसी सरफेस पे शो कराना है, यानी कोई ऑब्जेक्ट किसी सरफेस पे मौजूद होगा तो हमने ऑन प्रेपोजिशन यूज करनी है, और जब कोई ऑब्जेक्ट मूव करके किसी सरफेस पर आएगा तो उसके लिए प्रेपोजिशन ONTO इस्तेमाल करनी है। इसकी मिसाल लिख देते हैं हम ONTO की। अब देखें, move the books dash the shelf. अब बुक्स को मूव करा रहे हैं शेल्फ पर। अब यहां पे मूवमेंट भी है, मूवमेंट हो रही है बुक्स की। अब बुक्स मूव होके शेल्फ पे जाएंगी तो ONTO इस्तेमाल होगा, क्योंकि यही बात डिस्कस की है हमने, जब भी कोई ऑब्जेक्ट मूव होकर किसी सरफेस पर जाएगा तो उस वक्त हम कौन सी प्रेपोजिशन यूज करेंगे, ONTO। जब कोई ऑब्जेक्ट ऑलरेडी बगैर मूव किए ऑलरेडी पड़ा हुआ है, स्टिल पड़ा हुआ है किसी सरफेस पे, तो उसके लिए ऑन प्रेपोजिशन का इस्तेमाल होगा। अब ONTO की अदर एग्जांपल्स देखते हैं, एक्सरसाइज हल करते हैं। She climbed dash the roof, वो रूफ पर चढ़ी, वो छत पे चढ़ी। अब यहाँ पे देखें, क्लाइंब का मतलब होता है चढ़ना, लेकिन क्लाइंब जब आप किस छत पर चढ़ते हैं तो डेफिनेटली आप मूवमेंट भी करते हैं, तो क्लाइंब के अंदर मूवमेंट भी आती है और आप सरफेस पे भी पहुंच रहे हैं, मूव करके आप रूफ पे पहुंच रहे हैं, तो लिहाजा हम कह सकते हैं कि यहाँ पर भी आप ऑन टू लगाएंगे, क्योंकि यहाँ पे मूवमेंट भी हो रही है और साथ साथ आप सरफेस पे भी जो है बता रहे हैं कि सरफेस के ऊपर आप पहुंच रहे हैं। इसी तरह से अगली एग्जांपल में देखें, the cat jumped dash the table. अब कैट टेबल पर जंप करती है, आप देखें कैट मूव करके तब ही टेबल के ऊपर जाएगी ना, यहाँ पे जंपिंग शो कर है, जंप के अंदर आप क्या करते हैं, मूव करते हैं, उसके बाद जाके टेबल पे पहुंचते हैं, तो डेफिनेटली यहाँ पे भी आपने ON TO इस्तेमाल करना है। तो प्रीवियस एग्जांपल में भी ON TO था और यहाँ पे भी ON TO इस्तेमाल होगा। तो ON TO के अंदर हमने क्या देखा है कि जब कोई ऑब्जेक्ट मूव करके किसी सरफेस पर जाएगा तो हमने ON TO इस्तेमाल करना है। यहाँ पे भी कैट जंप कर रही है फिर टेबल पर जा रही है। इसी तरह से यहाँ पे she climb कर रही है उसके बाद रूफ पे जा रही है। तो यहाँ ये वाज़ेह होता है कि मूवमेंट करने के बाद आप सरफेस पर जा रहे हैं। तो अगली एग्जांपल में देखें, move the notebooks dash the table. अब बुक्स को मूव करें और टेबल पर इसे रखें। अब मूव the notebooks, यहाँ से मूवमेंट हो रही है नोटबुक्स की और सरफेस पे जा रहे हैं, इसलिए हमने ON TO इस्तेमाल किया है। तो व्यूअर्स, हमने आज देखा कि प्रेपोजिशन Of Place के अंदर ऑन और ON TO का इस्तेमाल कैसे होगा और किन जगहों पे हम ऑन का इस्तेमाल करेंगे और किन जगहों पे हम ON TO का इस्तेमाल करेंगे। व्यूअर्स, मैं उम्मीद करता हूं कि आज का ये लेक्चर जो कि ऑन और ON TO के इस्तेमाल पर मबनी था, आप लोगों को बेहतर तौर पर समझ आ चुका होगा। इसके बावजूद भी अगर आपका प्रेपोजिशन के हवाले से किसी किस्म का कोई सवाल होता है, आप कमेंट सेक्शन के अंदर अपना फीडबैक दे सकते हैं, अपना सवाल पूछ सकते हैं और इंशाअल्लाह आपके हर सवाल का सोल्यूशन मैं अपने कमिंग लेक्चर के अंदर ज़रूर लेकर आऊँगा। इंशाअल्लाह हम अपने नेक्स्ट लेक्चर के अंदर एक नई प्रेपोजिशन की टाइप के साथ हाजिर होते हैं। Till that, bye bye, thank you, अल्लाह हाफिज़।